जलवायु परिवर्तन विश्व भर में एक गंभीर समस्या का विषय बना हुआ है। इसके समाधान हेतु समय समय पर विश्व स्तर पर सरकारें, शोधकर्ताओं एवं कुछ प्रमुख संस्थाओं द्वारा प्रयास किया जाता रहा है। नमस्कार, मेरा नाम है सोनू कुमार, आप देख रहे हैं Drishti PCS यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम लोग जलवायु परिवर्तन से संबंधित एक इंपॉर्टेंट संस्थान के ऊपर, एक संस्था के ऊपर हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं। आप देख पा रहे होंगे नया IPCC मूल्यांकन चक्र शुरू हो गया है और इसका मतलब क्या है, इसके बारे में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं सेशन। प्रीवियस सेशन में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि पृथ्वी पर सबसे गहरा महासागर कौन सा है। कई सारे मित्रों ने इसका सही उत्तर दिया था, प्रशांत महासागर पृथ्वी पर सबसे गहरा महासागर है। और दोस्तों अगर प्रशांत महासागर की बात करें तो आप देखेंगे प्रशांत महासागर के अंतर्गत आप देखेंगे ये साउथ ईस्ट एशिया है और इसके अंतर्गत यहाँ पर फिलीपींस है, ठीक है। ये आपका पश्चिमी प्रशांत महासागर है और ये पूर्वी प्रशांत महासागर। यहां पर आप देखेंगे मेरियाना ट्रंच है और यही मेरियाना ट्रंच प्रशांत महासागर का सबसे गहरा स्थान माना जाता है। तो दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि मेरियाना ट्रंच के दक्षिण में कौन सा देश स्थित है, इसको कमेंट बॉक्स में बताइएगा जरूर। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आर्टिकल। टू डेज आर्टिकल क्या हमारे सामने, new IPCC assessment cycle begins, what this means. इसका मतलब क्या है, नया IPCC असेसमेंट साइकिल स्टार्ट हो गया है, इसके बारे में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। रिलेटेड फैक्ट्स की बात करें दोस्तों तो 28 जुलाई को IPCC का चुनाव संपन्न होता है और इसके और पहले की बात करें तो 25 जुलाई को 25 जुलाई को IPCC की IPCC की उनसठवीं सत्र की बैठक कहां होती है? केन्या में, ठीक है। केन्या की राजधानी बताइएगा कमेंट बॉक्स में, केन्या में होती है। और यहीं पर यह बात कही जाती है कि अब जो छठवीं असेसमेंट रिपोर्ट है उसका जो साइकिल है वो समाप्त होता है। अब सतवीं असेसमेंट रिपोर्ट अब प्रकाशित की जाएगी। छठवीं समाप्त हो गई है, सतवीं असेसमेंट साइकिल अब चालू होगी। तो ये बात छठवीं समापन के बाद यहां पर सतवीं असेसमेंट साइकिल या फिर रिपोर्ट भी बोलते हैं, सतवीं असेसमेंट रिपोर्ट अब प्रारंभ हो गई है। तो IPCC का तात्पर्य क्या है दोस्तों? Intergovernmental panel on climate change. इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Inter intergovernmental panel on climate change.
अर्थात जलवायु परिवर्तन पर, जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल। अब इसका बैठक मैंने आपको बताया कि 25 जुलाई को IPCC की उनसठवीं सत्र की बैठक केन्या में होती है और यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि छठवीं जो असेसमेंट साइकिल है वो पूरा हो गया है, अब सातवीं असेसमेंट साइकिल की शुरुआत यहाँ से मानी जा रही है। और इसी बैठक में आप जानेंगे कि IPCC का सिलेक्शन होता है, चुनाव होता है और इसी चुनाव के अंतर्गत आप देखेंगे प्रोफेसर जेम्स इस्की को IPCC के अध्यक्ष के रूप में चुना जाता है। और इससे पहले कौन अध्यक्ष थे? निवर्तमान अध्यक्ष होसुंग ली। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि अभी हाल ही हाल ही में IPCC की जो सतवीं असेसमेंट साइकिल चालू हुई है या फिर IPCC का जो चुनाव हुआ है इसमें अध्यक्ष के रूप में किसको चुना गया है, तो प्रोफेसर जेम्स इस्की को। तो आगे हम लोग जानने की कोशिश करेंगे कि IPCC है क्या। देखिए IPCC एक प्रकार से मैंने आपको बताया कि जलवायु परिवर्तन से संबंधित एक पैनल है, अंतर सरकारी पैनल है और इसी को एक संयुक्त राष्ट्र की संस्था के रूप में भी जाना जाता है। ये संयुक्त राष्ट्र संस्था के अंतर्गत एक जलवायु परिवर्तन से संबंधित एक पैनल है। इसके गठन की बात की जाए दोस्तों तो आप देखेंगे 1988 में 1988 में डब्ल्यूएमओ और plus UNEP, United Nation Environment Programme. ये क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट पूछा जा सकता है पीटी में कि IPCC का गठन कब किया गया है और किसके द्वारा किया गया है। तो वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन और यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम दोनों के संयुक्त रूप से, दोनों के प्रयास से 1988 में इसका गठन किया गया है। इसके उद्देश्य की बात करें दोस्तों तो सभी स्तर पर सरकारों को जलवायु परिवर्तन से संबंधित वैज्ञानिक ज्ञान को प्रोवाइड करवाना, सभी स्तर पर, सभी स्तर पर सरकारों को, सरकारों, सरकारों को जलवायु परिवर्तन, जलवायु परिवर्तन पर साइंटिफिक अप्रोच या साइंटिफिक नॉलेज को, साइंटिफिक नॉलेज को प्रोवाइड करवाना, ठीक है। तो ये इसका उद्देश्य है, इस वजह से इसको डब्ल्यूएमओ और यूएनईपी के माध्यम से गठित किया गया था। इसके कार्य की बात करें दोस्तों तो व्यापक मूल्यांकन रिपोर्ट या असेसमेंट रिपोर्ट, अगर कहीं पर यह लिखा हो सिक्स ए आर लिखा हो तो इसका मतलब क्या है कि छठवीं असेसमेंट रिपोर्ट एक प्रकार से उसकी बात की जा रही है। अभी वर्तमान में सेवन ए आर की बात की जा रही है, अर्थात सातवीं असेसमेंट रिपोर्ट की बात की जा रही है। तो व्यापक स्तर से मूल्यांकन रिपोर्ट को तैयार करना, इसके साथ साथ में जलवायु परिवर्तन पर वैज्ञानिक ज्ञान को क्या करना, प्रदान करना, ताकि भावी भविष्य में जो IPCC के मेंबर देश हैं वो अपने यहाँ जलवायु परिवर्तन से संबंधित रणनीतियों को या नीतियों को लागू करते हैं तो इन्हीं रणनीतियों नीतियों को ध्यान में रख करके उसको लागू करें, इंप्लीमेंट करें उसका। IPCC अपना स्वयं वैज्ञानिक मूल्यांकन नहीं करता, ये एक प्रकार से अपने आप से वैज्ञानिक मूल्यांकन नहीं करता, वैज्ञानिक साक्ष्यों के माध्यम से ये अपना रिपोर्ट प्रदर्शित करता है या प्रकाशित करता है। वैज्ञानिक साक्ष्यों के माध्यम से, जैसे अगर आप, मैंने आपको पिछले सेशन में बताया था कि नेचर जर्नल पत्रिका हो गई या फिर अन्य किसी जलवायु परिवर्तन से संबंधित कोई शोध पत्रिका है, उनमें दिए गए डेटा को एनालिसिस करना और एक प्रकार से एनालिसिस करने के बाद में व्यापक स्तर से रिपोर्ट प्रकाशित करना, ये IPCC का काम है। तो आपसे पीटी स्तर में पूछा जा सकता है कि क्या IPCC अपना स्वयं वैज्ञानिक मूल्यांकन करता है? तो नहीं, ये वैज्ञानिक साक्ष्य को इकट्ठा करता है और साक्ष्य को इकट्ठा करने के बाद में फिर उसका संश्लेषण करके, विश्लेषण करके उसको प्रकाशित करता है और इसके प्रकाशन को एक वैज्ञानिक महत्व के रूप में, वैज्ञानिक आधिकारिक स्रोत के रूप में देखा जाता है। अब हम लोग बात करते हैं कि IPCC अध्यक्ष क्या करता है। अभी हाल फिलहाल में मैंने आपको बताया कि IPCC के अध्यक्ष के रूप में एक नए अध्यक्ष का चुनाव किया गया, जिसका नाम क्या है, अभी आपने देखा होगा प्रोफेसर जेम्स स्की का चुनाव किया गया। और अब इनके कार्यकाल की बात करें कि इनका अध्यक्ष करते क्या है, इनके अध्यक्ष के कार्य की बात करें तो प्रत्येक मूल्यांकन चक्र जो भी एनालिसिस साइकिल है उसके सामने आने वाली रिपोर्टों की निगरानी करना, ये इनका काम होता है। अनुसंधान एजेंडा भी निर्धारित करना, अगर कोई रिसर्च चल रहा है तो उसका मुख्य मिशन क्या है, मुख्य उद्देश्य क्या है, इसको भी निर्धारित करना। अध्यक्ष के कार्यकाल की बात करें तो आमतौर पर मूल्यांकन चक्र की अवधि के आधार पर पांच से सात वर्ष का कार्यकाल दिखाई पड़ता है। लेकिन इस बात को और आपको ध्यान में रखना है कि ये अध्यक्ष दो कार्यकाल के लिए ही चुने जा सकते हैं, दो से अधिक कार्यकाल के लिए नहीं चुने जा सकते। चलिए, IPCC मूल्यांकन चक्र क्या है, अब ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि IPCC असेसमेंट साइकिल क्या है। तो 1990 से आप जानते हैं कि 1988 में IPCC का गठन होता है। 1990 से IPCC के छह मूल्यांकन चक्र और छह मूल्यांकन चक्र के अंतर्गत छह मूल्यांकन रिपोर्ट। देखिए मूल्यांकन चक्र मतलब असेसमेंट साइकिल चलता है पांच साल छह साल, उसमें जलवायु परिवर्तन से संबंधित मुद्दों को असेसमेंट किया जाता है, मूल्यांकन किया जाता है कि कितना जलवायु परिवर्तन से संबंधित रणनीतियों को वैश्विक स्तर पर देशों ने लागू किया है। ठीक है, कौन कौन से देश वैश्विक स्तर पर जलवायु परिवर्तन से निपटने हेतु अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं, या फिर जो पेरिस एग्रीमेंट के अंतर्गत जो लक्ष्य रखे गए थे वो क्या लागू हो पा रहे हैं। और दूसरी बात, जो पेरिस एग्रीमेंट के अंतर्गत आप देखेंगे जो तापमान एक सर्टेन तापमान तक जो है वैश्विक स्तर का तापमान रोकने की बात की गई थी कि यहाँ तक रहे, अर्थात 1.5 डिग्री सेल्सियस तक, क्या वो प्रभावी तरीके से लागू हो पा रहा है? तो इन सारी चीजों का मूल्यांकन किया जाता है और उन्हीं मूल्यांकन के आधार पर मूल्यांकन रिपोर्ट भी प्रकाशित किया जाता है। तो अभी वर्तमान में सतवीं असेसमेंट रिपोर्ट प्रकाशित करने की बात की जा रही है और सतवीं मूल्यांकन रिपोर्ट कब प्रकाशित की जाएगी? चार पांच साल बाद, जब ये पूरी तरीके से इसका साइकिल चलेगा, पांच छह साल में पूरी तरीके से रिपोर्टों को पढ़ा जाएगा, जितने भी शोध रिपोर्ट हैं, और उसके बाद में फिर ये प्रकाशित किया जाएगा। और आप देखेंगे कि अभी हाल फिलहाल में आ, मार्च के आसपास आप देखेंगे कि छठवीं जो असेसमेंट रिपोर्ट है उसकी अंतिम संश्लेषण रिपोर्ट भी प्रकाशित की गई थी 2023 मार्च आसपास में आपको दिखाई पड़ेगा। प्रत्येक चक्र में निकाय ने विशिष्ट विषयों पर कई विशेष रिपोर्ट भी तैयार किए। कोई स्पेशल टॉपिक है, जैसे कार्बन इमिशन को लेकर के है कि वैश्विक स्तर पर कार्बन इमिशन को एक सर्टन लेवल निर्धारित किया गया है कि विश्व के सभी देश 500 गीगाटन कार्बन CO2 का इमिशन कर सकते हैं। लेकिन अब एक सर्टन विषय है, उसके आधार पर एक विशेष रिपोर्ट तैयार किया गया कि उसमें कौन कौन से रणनीतियों को फॉलो करवाया जा सकता है, कौन कौन से नीतियों को लागू करने पर ये चीजें फॉलो हो पाएंगी। तो ये सारी बातें कही जाती हैं। इन चक्रों के दौरान कार्यप्रणाली रिपोर्ट भी प्रकाशित की जाती है और कार्यप्रणाली रिपोर्ट आप देखेंगे छठवीं असेसमेंट रिपोर्ट के अंतर्गत तीन वर्किंग ग्रुप्स और तीन स्पेशल रिपोर्ट्स ये दोनों प्रकाशित किए गए थे छठवीं असेसमेंट रिपोर्ट के अंतर्गत। अब वही चीज है, स्पेशल जो रिपोर्ट्स है, विशेष रिपोर्ट्स किसी विशेष विषयों के अंतर्गत, कार्यप्रणाली रिपोर्ट के अंतर्गत क्या होता है, जिसमें सरकारों को उनके ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन और निष्कासन का अनुमान लगाने के लिए दिशा निर्देश दिया जाता है। दोस्तों आप लोग जानते हैं कि ग्रीन हाउस गैसों का एक प्रकार से व्यापक स्तर से उत्सर्जन हो रहा है। ग्रीन हाउस गैसों के अंतर्गत आप जानते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड आता है, जलवाष्प आता है, इसके साथ साथ में मीथेन भी है, ठीक है, तो नाइट्रस ऑक्साइड भी है। तो ऐसे गैसें, ऐसी गैसें आप देखेंगे कि जलवायु को प्रभावित करते हैं और वातावरण को प्रदूषित करते हैं। जो छठवीं असेसमेंट रिपोर्ट है उसमें कुछ मैसेज दिया गया था नीति निर्माताओं के लिए और यह कहा गया कि इन मैसेज को जरूर फॉलो किया जाए। यह कहा गया कि जिस प्रकार से ह्यूमन एक्टिविटी, मानवीय क्रियाविधि, जिस प्रकार से मानव अग्रणी तरीके से कार्बन का इमिशन कर रहा है, उसकी वजह से वैश्विक तापमान 1850 से लेकर के 1900 के लेवल से, के स्तर से 1.1 डिग्री सेल्सियस बढ़ गया है। दूसरी बात यह कहा गया कि इसको ध्यान में रखना है। दूसरी बात यह कहा गया कि वर्तमान नीति कार्यवाही से तापमान में और वृद्धि होगी। जिस प्रकार से एक्शन किया जा रहा है सरकारों द्वारा वो संतोषजनक नहीं है, इसको और व्यापक स्तर से सुधार इसमें करने की जरूरत है। और ये वृद्धि, तापमान में वृद्धि क्या करेगी, मनुष्यों और जीवन के अन्य रूपों पर प्रभाव डालेगी। दोस्तों आपको याद होगा छठवीं असेसमेंट रिपोर्ट में ही कहा गया था कि 2050 तक 40% भूजल का एक प्रकार से स्कार्सिटी कमी हो जाएगी। तो ये सारी चीजें हैं। और टेम्परेचर भी कहा जा रहा है कि 2050 तक 1.5 डिग्री सेल्सियस जो पेरिस एग्रीमेंट के अंतर्गत डिसाइड किया गया कि इससे अधिक नहीं होने देना है, वो भी एक प्रकार से पूरा होता हुआ नहीं दिखाई पड़ रहा है। दूसरी बात, मौजूदा उत्सर्जन स्तर पर हमें शेष कार्बन बजट का खत्म कर देने की बात की गई है कि जो हम मौजूदा उत्सर्जन स्तर एक डिसाइड किए हुए हैं कि हमें 500 गीगाटन CO2 का इमिशन करना है, इसको घटा करके 400 गीगाटन की बात की जा रही कि 400 गीगाटन CO2 का इमिशन आप कर सकते हैं। और अगर आप 500 गीगाटन CO2 का इमिशन करते हैं तो जो 1.5 डिग्री सेल्सियस का एक मानक निर्धारित किया गया कि इससे ऊपर इससे ऊपर नहीं तापमान जाना चाहिए, वो पूरा नहीं हो पाएगा। सभी क्षेत्रों में ग्रीन हाउस गैसेस उत्सर्जन में तत्काल कटौती करने की जरूरत बताई गई है कि ग्रीन हाउस गैसेस का उत्पाद उत्सर्जन कम किया जाए। वही कहा गया कि निम्न कार्बन आर्थिक प्रणालियों प्रणालियों में स्थानांतरित होना चाहिए और धीरे धीरे ग्रेजुअली समय के साथ नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों की ओर बढ़ना चाहिए। नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों के अंतर्गत आप देखेंगे बैटरी चालित इलेक्ट्रिक वाहन, वनों का संरक्षण की भी बात की गई है। बैटरी चालित इलेक्ट्रिक वाहन के साथ साथ आप देखेंगे भारत सरकार ने बायो एथेनॉल का भी प्रयोग करने की बात भारत सरकार ने किया है। उसके साथ साथ आप देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फ्रांस और इंडिया के सहयोग से अंतर्राष्ट्रीय सोलर अलायंस भी दिखाई पड़ता है 2015 के आसपास। ठीक है, तो ये सारे सौर ऊर्जा को बढ़ावा देने की बात की जा रही, तो ये सारे प्रयास किए जाने चाहिए। ये AR6 में ये बात कही गई थी। वहीं ये कहा गया कि राजनीतिक प्रतिबद्धता और समानता इस बदलाव को सक्षम करने के लिए महत्वपूर्ण है। अगर राजनीतिक प्रतिबद्धता नहीं है तो जितने भी जलवायु परिवर्तन से संबंधित नीतियां हैं वो फॉलो नहीं हो पाएंगे। अगर राजनीतिक या पॉलिटिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी निर्धारित नहीं होगी तो नहीं हो पाएंगे। ग्लोबल स्तर पर आप जानते हैं कि विकसित राष्ट्रों को यह कहा गया था कि अल्प विकसित राष्ट्र और विकासशील राष्ट्रों को जलवायु वित्त प्रोवाइड करवाया जाए। 100 बिलियन प्रतिवर्ष, 100 बिलियन डॉलर प्रतिवर्ष के आसपास बताया गया था, लेकिन अभी वर्तमान में पूरा होता हुआ नहीं दिखाई पड़ रहा है। तो ये सारी बातें आप देखेंगे कि AR6 में, सिक्स ए आर में ये बात कही गई थी। ठीक है, अभ्यास प्रश्न की बात करते हैं। जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल का गठन कब किया गया? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपसे पीटी में ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो आप लोग इसको ध्यान से देखिएगा। आपका विकल्प है 1988, 1987, 1986, 1985। अब इसमें सही विकल्प कौन सा है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, नए आर्टिकल के साथ। तब तक के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.